जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं विजय हजारे ओडीडी का जो quarter final match खेला जाएगा तमिलनाडु वर्सेस कर्नाटका के बीच, उसको लेके हम लोग डिटेल्स में बात करने वाले हैं। और दोस्तों एक बात आप लोग ध्यान में रखिएगा, अभी जो हम बात करेंगे वो बस एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट्स आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाले हैं। तो टेलीग्राम चैनल पे आप लोग जरूर जुड़ जाइएगा। जुड़ने के लिए सिंपल सा काम करना है, इसी वीडियो को चले जाना है कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएंगे मेरे टेलीग्राम चैनल के लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। बात करें विनिंग परसेंटेज को लेकर थे तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि कर्नाटका की टीम थोड़ी सी फेवरेट इस मैच में रह सकती है। और तमिलनाडु जिस तरीके से लास्ट मैच में बड़ौदा के अगेंस्ट हार के आ रही है, मुझे लगता है कि भाई साहब इन्होंने बहुत बढ़िया सीख ली होगी कि सामने वाले टीम को इसने 114 रन के आसपास समेट दी थी और इनका बल्लेबाज इस कदर एक्सपोज हुआ था कि 73 रन के आसपास भाई साहब टीम बिखर गई थी। तो इन चीज़ों को भुला के टीम चाहेगी यहाँ पे अच्छा करना और इस मैच में टॉस का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। अगर फिर भी हम विनिंग परसेंटेज को लेकर बात करें तो मेरे अकॉर्डिंग कर्नाटका के विनिंग चांसेस जो है तकरीबन 70% के आसपास है। वहीं दोस्तों अगर तमिलनाडु के लेकर बात करें तो इसके विनिंग चांसेस मुझे 30% के आसपास दिख रहा है। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके अपना राय जरूर दीजिएगा कि आपको क्या लग रहा है कि इस मैच में कौन से टीम फेवरेट रहने वाला है। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं इस मैच में जो दोनों टीम ने स्क्वाड अनाउंस की है वो कैसा है। तो दोस्तों ये मैच खेला जाएगा सुबह में 9 बजे और दोस्तों हमेशा से याद रखिएगा कि ये पिच कौन सा है, के एल साई ग्राउंड जयपुर का, जो आपको दिखेंगे एवरेज गुड बैटिंग ट्रैक, जहां पे आप उम्मीद कर सकते हो कि 250 के आसपास में बोर्ड पे टारगेट रहेगा, 250 से लेकर 280 के बीच में रहेगा। और दोस्तों इन टारगेट के बीच के लिए कम से कम एक किसी बल्लेबाज को सेंचुरी के आसपास या फिर सेंचुरी करना ही होगा। और दोनों टीम के पास ऐसे भरे भरे प्लेयर हैं जो अपने दिन अच्छा स्कोर कर सकते हैं। कर्नाटका की प्लेइंग इलेवन को लेकर बात करें तो आपको दिख जाएंगे रवि कुमार समर्थ, देवदत्त पाडिकल, के सिद्धार्थ। सबसे बड़ी बात हैरान की हुई थी कि के सिद्धार्थ को पिछले मैच में बैक किया गया था और करुण नायर को दोस्तों ड्रॉप किया गया था और रोहन कदम जो कि मुझे डोमेस्टिक में हमेशा से अच्छे लगते हैं उनको भी ड्रॉप किया गया था। तो इस मैच में देखने वाली बात होगी कि कर्नाटका की टीम दोनों को बैक करती है या फिर दोनों को फिर दोस्तों बेंच पे ही बैठना पड़ेगा। अभिनव मनोहर, एस शरत, इसके अलावा आपको दिख जाएंगे कृष्णमूर्ति सिद्धार्थ, वेंकटेश अय्यर वाले वेंकटेश नहीं है दोस्तों, प्रवीण दुबे, विजय कुमार वैसक हमारे लिए बहुत बड़े डिफरेंशियल पिक साबित हुए थे पिछले मैच में, 12 से 13% लोगों ने लिया हुआ था और 100 प्लस पॉइंट निकाल के दिए थे। उसके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा, हो सकते हैं आपको यहाँ से करुण नायर, केसी करियप्पा और जे सुचित इस मैच में खेलते नजर आ जाए। सामने वाली टीम को लेकर अगर बात करें भाई साहब तमिलनाडु की, तो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे हरि निष्णात, एन जगदीशन, बाबा इंद्रजीत, वाशिंगटन सुंदर, दिनेश कार्तिक, विजय शंकर, संजय यादव, शाहरुख खान, आर साई किशोर, एम सिद्धार्थ, संदीप वारियर। यहाँ सबसे बड़ी बात याद रखिएगा कि विजय शंकर आपको ना के बराबर गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। इस टूर्नामेंट में बिल्कुल भी गेंदबाजी वो नहीं कर रहे हैं। अब हम बात कर लेंगे दोनों टीम का लास्ट मैच कैसा खेला गया है। तो दोस्तों यहाँ पे कर्नाटका की टीम लास्ट मैच में राजस्थान की टीम को फेंटी लगा के आ रही है, जो हमारे लिए बेहतर से ऊपर का मैच गया था, याद होगा दोस्तों आप लोगों को, जहाँ पे विजय कुमार वैसक ने हमारे लिए बेहतर काम किए हुए थे। अगर हम गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो प्रसिद्ध ने 8 ओवर में 17 रन देके 1 विकेट लिया हुआ था। वही विजय कुमार वैसक 7 ओवर 22 रन 4 विकेट, प्रवीण दुबे 9 ओवर 39 रन 1 विकेट। आपको बल्लेबाजी में भी ये असिस्ट करते नजर आ जाएगा। वेंकटेश 9 ओवर 56 रन 1 विकेट, के गौतम 9 ओवर 61 रन यहाँ से 2 विकेट लिए हुए थे। अगर डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो आपको नजर आ जाएंगे यहाँ से प्रसिद्ध कृष्णा और विजय कुमार वैशक। बल्लेबाजी में बात करें तो आपको दिख जाएंगे रवि कुमार समर्थ 54 रन करते हुए, देवदत्त पाडिकल 4, सिद्धार्थ 85 रन किया हुआ था, बेहतरीन इनिंग इन्होंने खेला हुआ था। और सबसे बड़ी बात भाई स्पिन को इसने जो खेला था रवि बिश्नोई को बेहतरीन रूप से खेला था उसको। मनीष पांडे 52 रन लगातार इस टूर्नामेंट में स्कोर किए जा रहे हैं, ठीक है ना, इस बात को याद रखिएगा। बाकी आइए हम देखते हैं सामने की जो टीम है भाई साहब कौन सी, तमिलनाडु। उसको लास्ट मैच में क्या हुआ था भाई, बड़ौदा के सामने बहुत बड़ी फैंटी पड़ गई थी इनको। बड़ौदा सिर्फ बोर्ड पे खड़ा किए थे 114 रन गेंदबाजी में देखिएगा आप लोग। तो एम सिद्धार्थ 10 ओवर में 25 रन देकर 2 विकेट लिया हुआ था। संदीप वारियर 6 ओवर 20 रन 2 विकेट, वाशिंगटन सुंदर 8 ओवर 15 रन 2 विकेट। इसके अलावा साई किशोर 9 ओवर 29 रन 1 विकेट। हरि निष्णात ने दोस्तों गेंदबाजी भी अच्छा किया हुआ था और बल्लेबाजी में भी इन्होंने रिसेंटली बेहतर खेल दिखाया है। 5 ओवर 5 रन 1 विकेट। संजय यादव हमारे लिए बहुत बड़े डिफरेंशियल पिक साबित हुए थे, 1 ओवर डाले 13 रन देकर 2 विकेट लिए हुए थे। बल्लेबाजी में बात करें तो हरि निष्णात ने 11 किया हुआ था, एन जगदीशन ने 11, इंद्रजीत 0, वाशिंगटन सुंदर 8, कार्तिक 1, विजय शंकर 1। संजय यादव ने बल्ले से भी आके अपना 19 रन की इनिंग खेला हुआ था। शाहरुख खान 9, साई किशोर 3, एम सिद्धार्थ 1 और वारियर 0 रन किए हुए थे। अब यहाँ पे देखिए आप लोग दोस्तों, मैं बहुत बड़ी चीज़ बता रहा हूँ कि इस मैच में जो है शाहरुख खान का रोल बढ़ने वाला है। रीज़न क्या कि सामने काफ़ी मजबूत टीम है और शाहरुख खान को दोस्तों अपना बेस्ट देना ही पड़ेगा। शाहरुख खान, विजय शंकर और कार्तिक, इन तीनों प्लेयर को आप लोग अपने टीम में बैक करके चल सकते हो, तीनों से आप अच्छा उम्मीद लगा सकते हो। कार्तिक दोस्तों बेहतरीन टच में चल रहे इस टूर्नामेंट में और विजय शंकर मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए एक बहुत बड़े डिफरेंशियल पिक साबित हो जाएंगे। बाकी शाहरुख खान कब आके 20 से 30 बॉल में मार दे 50 से 60 रन, ये कहना बेहद ही मुश्किल है। अब एक मैच को लेकर बात करते हैं, जब दोनों टीम आमने सामने आई थी वहाँ पे दोस्तों तमिलनाडु की टीम ने कर्नाटका को बहुत बड़ी फैंटी दे दी थी। पहले बल्लेबाजी करते हुए कर्नाटका बोर्ड पे खड़ा किए थे एक सौ बाईस रन, समर्थ जीरो, रोहन कदम 37 रन, सिद्धार्थ छः, मनीष पांडे 40, करुण नायर 9, एस शरद 3, जे सुचित 0, वेंकटेश 2, विद्याधर पाटिल 1, करियप्पा 9 और वी कौशिक 1 रन किए हुए थे। गेंदबाजी में ध्यान दीजिएगा तो वारियर साहब ने 8 ओवर में बाईस रन देके एक विकेट लिया हुआ था। शीला वर्षरम 5 ओवर ग्यारह रन एक विकेट, साई किशोर सात पॉइंट तीन बॉल अट्ठाईस रन तीन विकेट, जे कौशिक दो ओवर नौ रन जीरो विकेट, वाशिंगटन सुंदर पाँच ओवर सत्ताईस रन एक विकेट, एम सिद्धार्थ नौ ओवर तेईस रन चार विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे तो साई सुदर्शन ने अठारह किया हुआ था। एन जगदीशन जो कि इस टीम के सबसे कंसिस्टेंसी वाले बल्लेबाज हैं, उनके बल्ले से बिल्कुल भी इस सीजन रन नहीं निकला है। आप किसी भी प्लेयर का उठा लो भाई साहब, गायकवाड़ का उठा लो, उनके बल्ले से भरे पड़े रन निकले हैं। और जो भी समझो कि स्टार प्लेयर हैं सभी ने अच्छा रन किया हुआ है जगदीशन को छोड़ के, ये भी अपना जल्द से अच्छा रन करने का कोशिश करने वाले हैं। इंद्रजीत इक्यावन किए हुए थे, सुंदर साहब एक इकतीस रन किए हुए थे। बाकी गेंदबाजी में आप लोग देख लीजिएगा, किसी का कोई खास स्पेल था नहीं। करियप्पा ने आठ में उनचालीस दिया हुआ था, सुजीत सात में चौबीस और विद्याधर पाटिल ने पाँच में बाईस रन देके एक विकेट लिया हुआ था। ओके, बाकी दोस्तों एक्साइटमेंट लेवल तो बहुत ही ज़्यादा है। रीज़न क्या है कि भाई साहब कल से स्टार्ट हो जाएंगी, मीन्स अगर आप ये वीडियो देख रहे हो इक्कीस तारीख को तो ट्वेंटी टू से स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों कबड्डी। और जिसका हम लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे पिछले तीन चार महीना से, वो दोस्तों दो ढाई मंथ का जो इवेंट है वो हमारे बीच में आ चुका है। और हम चाहेंगे प्रो कबड्डी हमारे पीआर फैमिली के लिए बेहतर से भी ऊपर जाए। तो प्रो कबड्डी लेके आप लोगों का कैसा एक्साइटमेंट है वो कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा। मैं तो दोस्तों बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ, लेकिन आपको उसको लेकर मैं इन्वेस्टमेंट प्लान भी बताऊंगा, उसको एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। उसके लिए मैं स्पेशल था कोई वीडियो बनाऊंगा या फिर दोस्तों फर्स्ट मैच का जो मैं वीडियो दूंगा उसमें ये सब चीज़ को मैं जरूर टच करूंगा। एन जगदीशन को लेकर बात कर लें, दस मैच में तीन सौ उनसठ रन किया हुआ है पैंतीस के एवरेज के साथ इस टूर्नामेंट में, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। शाहरुख खान ने दस मैच में तीन सौ तेरह किया हुआ है चौवालीस के एवरेज के। रवि कुमार समर्थ दस मैच में छः सौ नवासी रन छियासी पॉइंट तेरह के एवरेज से, वैसा भी याद रखिएगा। आर समर्थ हुआ अपनी टीम से मिस ना हो जाए। कृष्णमूर्ति सिद्धार्थ इस टूर्नामेंट के दस मैच में तीन सौ चौदह रन किए हुए बासठ के एवरेज से। उसके अलावा गेंदबाजी में देखिएगा Raghupati आठ मैच पंद्रह विकेट, एम सिद्धार्थ सात मैच चौदह विकेट, जे सुचित सात मैच नौ विकेट और वैसे विजय कुमार पांच मैच में नौ विकेट, जहां पे पिछले मैच में चार विकेट था।
हमने इस मैच को लेकर डिस्कस कर ही लिया है और इससे पहले वाले मैच को लेकर डिस्कस नहीं करेंगे। रीज़न क्या है कि भाई साहब, मैं कभी नहीं कहता हूँ कि आप विजय हजारे हो, सैयद मुश्ताक अली टी ट्वेंटी हो, इसको कभी भी एक साल या दो साल या तीन साल पहले से कंपेयर करो, क्योंकि भाई साहब हमेशा हर एक ईयर में नए फ्रेश प्लेयर आते रहते हैं इस टूर्नामेंट में। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं अपना ड्रीम इलेवन का टीम। तो विकेट के पीछे बात करेंगे तो हमारे लिए सबसे बेहतर पिक बनेंगे एन जगदीशन। आप चाहो तो दिनेश कार्तिक को ट्राई कर सकते हो और मुझे लगता है कि इस मैच में आपको ट्राई करना भी चाहिए, आपके लिए बेहतरीन डिफरेंशियल पिक साबित हो सकते हैं। बैटिंग में हम बात करेंगे तो मनीष पांडे हमारे लिए मस्ट पिक होंगे। इसके अलावा देवदत्त पाडिकल को मैंने ट्राई किया हुआ है। अब नीचे आके बाबा इंद्रजीत को आप लोग ट्राई कर सकते हो, करुण नायर खेलते हैं तो फिर आपके लिए ये इस मैच में अच्छे खासे पिक बन जाएंगे। साथ में बाबा अपराजित भी खेलेंगे तो हम लोग ट्राई करने का कोशिश करेंगे, देख लेते हैं स्क्वाड में है या नहीं है अपराजित साहब। तो दोस्तों जब स्क्वाड देखोगे यहाँ से तो आप लोग को बाबा अपराजित दिखने वाले नहीं हैं। यहाँ से देख लेते हैं एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, रिवीजन भी हो जाएगा। जी नहीं दोस्तों, बाबा अपराजित स्क्वाड में नहीं है तो इनको लेकर बात नहीं करेंगे। इसके अलावा के सिद्धार्थ आपके लिए बहुत बड़े डिफेंशियल पिक साबित हो, हो सकते हैं। मैं तो रिकमेंड करूंगा कि अगर आप रिस्क ले सकते हो तो सिद्धार्थ को ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा शाहरुख खान, मैंने आप लोगों को पहले ही बोल रखा है कि इस मैच में भाई साहब का रोल ज़्यादा बढ़ने वाला है और आपको ये अगर तमिलनाडु की पहले बल्लेबाजी आती है तो फिर आपके लिए बहुत बड़े डिफेंशियल पिक साबित हो जाएंगे। मैंने फिलहाल अपना दरियादिल एच निशांत को लेकर दिखाया है, इसने काफ़ी रिसेंटली स्कोर भी किया हुआ है और गेंदबाजी में भी आपको चार से छः ओवर तक का स्पेल डालते हुए नजर आ सकता है। इसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई बेहतरीन पिक नहीं दिख रहा है। अगर साई सुदर्शन खेलता है निशांत की जगह पे तो हम लोग दोस्तों इनसे बेहतर होगा कि हम लोग ऊपर जाएंगे और ट्राई कर लेंगे अपनी टीम में, या तो इंद्रजीत को या फिर के सिद्धार्थ को। अगर रोहन कदम खेलते हैं तो मेरे one of the favourite domestic के प्लेयर हैं, तो मैं इसको जरूर अपनी टीम में लेकर जाऊंगा। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने वाशिंगटन सुंदर को लिया हुआ है। विजय शंकर आपके लिए एक बहुत बड़ी डिफरेंशियल पिक साबित हो सकते हैं। मुझे इस मैच में इनसे ज़्यादा उम्मीद भी है, क्वार्टर फाइनल का मैच है, ये चाहेंगे कि अपना यहाँ पे बेस्ट दिया जाए। अब हम बात कर लेंगे कर्नाटका के पी दुबे को लेके। तो कर्नाटका की टीम अगर पहले गेंदबाजी करती है तो हम लोग जरूर पी दुबे को अपनी टीम में बैक करेंगे। इसके अलावा हम लोग यहाँ से ट्राई करेंगे कृष्णप्पा गौतम को और रवि कुमार समर्थ को। अगर जे सुचित को टीम फिर से बैक करती है तो हम लोग यहाँ से सुचित को भी लेके जाने का पूरा कोशिश करने वाले हैं। मिनी जी एल जी एल के लिए आपके सबसे बेहतरीन पिक हो जाएंगे दोस्तों संजय यादव। इनसे आप बल्ले प्लस गेंदबाजी दोनों में उम्मीद अच्छा खासा कर सकते हो। बॉलिंग में मैंने यहाँ से एम सिद्धार्थ को लिया हुआ है। इसके अलावा वैसक विजय कुमार को ट्राई किया हुआ है, प्रसिद्ध कृष्णा को ट्राई किया हुआ है। अब बात आती है सबसे लास्ट पिक किसको करें, आर साई किशोर को करें, संदीप वारियर को करें, या फिर दोस्तों हम लोग यहाँ से कर ले अपने टीम में पी दुबे को। तो मैंने फिलहाल अपना दरिया दिल जो है वो साई किशोर को लेकर दिखाया है, लेकिन फाइनल टीम में हो सकता है आपको मैं पी दुबे लेते नजर आ जाऊँ। टीम प्रीव्यू को लेकर बात करूँ तो मैंने विकेट के पीछे ट्राई किया हुआ है एन जगदीशन को। फिर बैटिंग में बात करें तो मैंने मनीष पांडे को लिया हुआ है, फिर एच निशांत को ट्राई किया हुआ है और देवदत्त पडिक्कल को मैंने लिया हुआ है। ऑलराउंडर से कृष्णप्पा गौतम, आर समर्थ और वाशिंगटन सुंदर को मैंने ट्राई किए हुए हैं। बॉलिंग सेक्शन में वैशाख विजय कुमार, प्रसिद्ध कृष्णा, साई किशोर और एम सिद्धार्थ को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया हुआ है। अब बात करेंगे दोस्तों कैप्टन वीसी को लेके। तो कैप्टन वीसी हम पहले पांच बात करेंगे जो आपको मिनी जीएल जीएल में रोटेट करनी है, उस अकॉर्डिंग आपके बीस टीम बन जाएंगे और उसी बीस टीम के साथ आप लोग को जीएल और मिनी जीएल खेलने हैं। तो दोस्तों वो पांच प्लेयर कौन कौन से हैं, तो पहला है मेरे नज़र में नन अदर देन देवदत्त पाडिकल, दूसरा मनीष पांडे, तीसरा दोस्तों हम लोग यहाँ से बोलेंगे वाशिंगटन सुंदर, चौथा यहाँ से मैं नाम लूँगा जिनका वो है यहाँ से के गौतम, और पांचवा दोस्तों मेरे सबसे अलग हटके और मैंने हमेशा से उनको बैक किया हुआ है, उनका नाम है none other than N Jagadeesan. इन पांचों को आप लोग को आपस में कैप्टन वीसी रोटेट करने, आपके टीम बेहतर से ऊपर बन जाएंगे और उस टीम से दोस्तों आप लोगों को जो है कंटेस्ट ज्वाइन करके रख लेने हैं जीएल और मिनी जीएल में, ठीक है। बाकी एक बार स्मॉल लीग की बात करें उससे पहले चलिए हम लोग जो है एक्सचेंज ट्वेंटी टू का भी हाल देख लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पे कबड्डी भी ऐड कर दिया गया है, तो कबड्डी के टाइम हम लोग बाई सेल मल्टीबैगर पिक जरूर करेंगे। और कबड्डी में तो दोस्तों ढेर सारे यहाँ पे आप लोगों को लीडर बोर्ड भी दिख जाएंगे भाई साहब, कहाँ लाखों रुपीज़ का लीडर बोर्ड विनिंग हो रहा है। तो हम चाहेंगे कबड्डी में आप लोग लीडर बोर्ड में टॉप पे ज़रूर आएँ और पीआर फैमिली का कबड्डी में जो है एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे भी रात चले, ऐसा हम लोग कोशिश करने वाले हैं। यहाँ पे चलेंगे हम दोस्तों इस मैच के ऊपर क्लिक करेंगे, उससे पहले आइए आपके पीआर भाई के लगभग विनिंग अमाउंट्स देख लेते हैं जो आपके पीआर भाई ने अभी एक्सचेंज ट्वेंटी टू से विन कर लिया है, तकरीबन सत्तर लाख चौरानवे हज़ार चार हज़ार नौ सौ अठहत्तर रुपीज़ दोस्तों। और आपके पीआर भाई यहाँ पे डायमंड जोन में है, जो कि सबसे बड़ी बात सामने निकल के आती है। जब इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे बाई सेल वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करना है। सिंपल सा फार्मूला है यहाँ पे, जो आपको लगे इस मैच में अच्छा कर सकता है उसको आप बाय कर लीजिए, जो लगे कि नहीं इस मैच में अच्छा नहीं करेगा उसको आप लोग आराम से सेल कर सकते हो। यहाँ पे जैसे कि देखो कृष्णप्पा गौतम आपके लिए बाय के ठीक ठाक पिक बन जाएंगे। इसके अलावा आपके लिए पडिक्कल और मनीष पांडे दोनों बड़े प्लेयर हैं, लेकिन बाई रेट जो है वो 52 दिख रहा है, 54 दिख रहा है। तो अगर आप रिस्क ले सकते हो तो आप लोग दोनों को बाय कर सकते हो। एक कहावत है भाई, जो ज़्यादा दिखेगा यहाँ पे रेट वो आपको रिटर्निंग भी ज़्यादा देगा, इस बात को हमेशा से याद रखिएगा। नीचे आने पे दोस्तों प्रवीण दुबे आपके लिए ठीक ठाक बाय के पिक बन सकते हैं। नीचे आइए, आप लोगों के लिए प्रसिद्ध कृष्णा भी मुझे लगता है कि दो विकेट तो नॉर्मली निकाल के दे ही देंगे। जगदीशन भी ठीक ठाक बाय के पिक हैं। बाकी आप लोगों के लिए मैं इस मैच में क्या बोलूँगा ना कि टॉस के बाद ऑफर सेक्शन का इंतजार कीजिएगा दोस्तों, वहाँ पे बहुत सारे प्लेयर का रेट घटने वाला है, क्योंकि अभी यहाँ पे देखिएगा तो ऑलमोस्ट सारे प्लेयर का रेट जो है ना वो कुछ ज़्यादा ही हाई मुझे दिख रहा है। तो आइए दोस्तों हम बात कर लेते हैं मल्टीबैगर में। मल्टीबैगर में आपके लिए बिल्कुल सिंपल से अप्रोच है कि आपको यहाँ पे पांच प्लेयर को ट्राई कर लेना है दोस्तों, जो आपको लगे कि हाँ भाई इस मैच में हाईएस्ट पॉइंट गेटर बन सकता है, और पांचों को दोस्तों कम से कम पांच दफ़ा या फिर दस दफ़ा आपको उसका शेयर होल्ड करके रख लेने हैं, ठीक है। मैं पच्चीस दफ़ा करता हूँ, लेकिन मैं आप लोग को उतना नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा आपकी आप पाँच या फिर दस दफ़ा उसका शेयर होल्ड करके रख लो, ठीक है। जो भी आपको लगे कि हाँ भाई इसके पास एबिलिटी है सबसे हाईएस्ट पॉइंट गेटर बनने का। स्विच टू प्रीमियम से स्विच टू मल्टीबैगर वाले सेक्शन पर आइएगा। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको दिखेंगे ये पाँच प्लेयर, इनमें से आपको डिसाइड करना है कि इस मैच में हाईएस्ट पॉइंट गेटर कौन बनता है। जब भी आपको लगे कि दोस्तों इस मैच में हाईएस्ट पॉइंट गेटर बन सकता है उसको यहाँ पे होल्ड करके कम से कम दस दफ़ा जरूर रख लीजिए।
क्योंकि वो आपको यहाँ पे अच्छे खासे रिटर्निंग दिलवा सकते हैं। तो एक्सेंस 92 में मैं बोलूँगा कि आप लोग स्विच टू प्रीमियम और मल्टीबैगर सेक्शन को जरूर एक बार खेलने का कोशिश कीजिए, क्योंकि भाई ये आपके लिए समझो कि स्विच टू प्रीमियम हो गया मिनी जीएल, और दोस्तों स्विच टू मल्टी, यहाँ से स्विच टू मल्टीबैगर हो गया भाई सब क्या मिनी जीएल, और स्विच टू प्रीमियम आपके लिए हो जाएगा जीएल। दोस्तों अगर यहाँ पे लहरेगी आपकी तो बहुत बड़ी आपके अमाउंट हाथ लगने वाले हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं स्मॉल लीग टीम की। तो भाई स्मॉल लीग में मैं आप लोगों से राय लेना चाहता हूं कि मेरा दो पेयर मन में आ रहा है कि भाई इस दोनों को हम लोग कैप्टन वीसी ट्राई कर सकते हैं। पहला पेयर जो मेरे मन में आ रहा है वो है दोस्तों पडिक्कल कैप्टन और मनीष पांडे वीसी, ठीक है, ये पेयर नंबर वन है। और दोस्तों यहाँ से दूसरा पेयर जो मेरे नज़र में आ रहा है वो है यहाँ से वाशिंगटन सुंदर कैप्टन और कृष्णाप्पा गौतम वीसी। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताओगे कि पेयर वन अच्छा है या फिर दोस्तों पेयर टू अच्छा है। आप लोगों में से जिसका सपोर्ट ज़्यादा होगा दोस्तों मैं वही करने वाला हूं यहाँ पे, क्योंकि ये चारों मुझे साउंडेड प्लेयर दिख रहे हैं। आप लोग जो बोलोगे कि राजा भाई P one means pair one अगर अच्छा है तो मैं उसी को ट्राई कर लूँगा कैप्टन वीसी। अगर आप लोग बोलोगे नहीं राजा भाई पेयर टू के साथ जाना चाहिए तो हम लोग पेयर टू को कैप्टन वीसी ट्राई कर लेंगे। फिलहाल मैंने स्मॉल लीग में अपना दरिया दुलजाए पेयर टू के लेकर ज़्यादा दिखाया है। मैंने यहाँ से कैप्टनसी वाशिंगटन सुंदर और वीसी फिलहाल मैंने अपना कृष्णप्पा गौतम को रखा हुआ है। लेकिन मैं आपके कमेंट का जरूर इंतजार करूंगा और आपके कमेंट को मैं रीड करूंगा सर के, जिसका सहमत ज़्यादा होगा मैं वही काम करने वाला हूं। बाकी दोस्तों उम्मीद करते हैं कि छोटा सा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाके इस मैच को लेकर अपना ओपिनियन जरूर दीजिएगा। मैं हमेशा कहता हूँ कि आपका ओपिनियन मेरे लिए बहुत ज़्यादा काम करता है रिसेंटली के टाइम में, तो आपका मैं कमेंट्स रीड करता रहता हूँ। आप किसी प्लेयर को लेकर अगर कुछ कहना चाहते हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में जाके बोलिएगा। अगर मुझे अच्छा लगेगा तो मैं आपके जो भी कमेंट्स होंगे उसके ऊपर काम करके अपने फाइनल टीम में उसको चेंजेस करने का ज़रूर कोशिश करूँगा।